Hello everyone, I am Lokesh and welcome back to the channel. So दोस्तों, आज की इस वीडियो में TCS IRC DRC check से रिलेटेड जितनी भी आपकी क्वेरीज है, हम सब इस क्वेरीज इस वीडियो में हम क्वेरीज सॉल्व करेंगे। ये फाइनल वीडियो है TCS Ninja plus NQT। अगर आपने ये फॉर्म भरा है और आप ये एग्ज़ाम दे रहे हैं, आपको IRC DRC से जितनी भी क्वेरीज है हम आज की वीडियो में क्लियर करने वाले हैं। आपने IRC और DRC check नहीं दिया है, इसका क्या इफेक्ट पड़ेगा एक्चुअल एग्जाम पे? काफ़ी सारे कैंडिडेट्स के बहुत दिन से मुझे बहुत सारे डाउट्स आ रहे हैं, तो ये फाइनल वीडियो है। इसके बाद अगर आपको कोई भी डाउट होगा तो आप comment section में पूछ लीजिएगा, पर IRC DRC check से रिलेटेड ये फाइनल वीडियो होने वाली है। देखिए दोस्तों, मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि IRC check और DRC check जो है वो कोई टेस्ट नहीं है। काफ़ी सारे कैंडिडेट्स मुझे बहुत दिन से बोल रहे हैं, सर इसके एग्जाम के मार्क्स कहाँ दिखेंगे या ये हमें कहाँ पता चलेगा कि इसमें हमने कितना स्कोर करा है। देखिए, ये IRC और DRC एक सिस्टम चेक है। आपने इन्फोसिस की NFTQ exam दी थी, वहां पर आपका सिस्टम कैसे चेक हुआ था? ब्राउजर का वर्जन चेक हुआ था, कंप्यूटर का हार्डवेयर पूरा चेक हुआ था, सिस्टम कंपेटेबल है कि नहीं ये चेक हुआ था। तो IRC और DRC check जो है वो भी बिल्कुल इसकी तरह ही है। IRC और DRC जो इंफ्रास्ट्रक्चर रेडीनेस चेक है वो आपके इंफ्रास्ट्रक्चर को चेक करता है। जो DRC check है वो ड्राई रन चेक है, आपका ब्राउजर का वर्जन किस टाइप से है, कैमरा क्या है, माइक्रोफोन क्या है, उनको जो भी चीज़ें उनमें इंक्लूड करनी होती है वो वो ये देखते हैं। अब मैं आपको बता दूं कि आपने IRC और DRC exam नहीं दी है तो इफेक्ट क्या पड़ेगा एक्चुअल एग्जाम पे? कोई इफेक्ट नहीं पड़ने वाला है। एक्चुअल एग्जाम का आप सभी को मेल आएगा, आप मीन्स एग्जाम जो है वो दे सकते हैं। पर दोस्तों, अगर सिस्टम चेक में कोई दिक्कत आ गई वहां पे, जब आप एग्जाम दे रहे हैं या किसी वजह से जब एग्जाम वहां पे लोड हुई और वहां पे कोई प्रॉब्लम आ गई, तो वहां पर कुछ नुकसान हो सकता है। इसके लिए TCS team जो रहती है, आप घर से एग्जाम दे रहे हैं, आप सेंटर पे तो जाके नहीं दे रहे हैं, तो इसलिए टीम TCS team जो रहती है वो IRC और DRC check करवाती है। मैं आपको बता दूं कि जैसा अभी हम पहले IRC की क्वेरीज की बात करते हैं, फिर DRC की। IRC वाली वीडियोस में काफ़ी सारे कैंडिडेट्स ने मुझसे बहुत सारी क्वेरीज पूछी थी, मैंने अधिकतर क्वेरीज के जवाब दिए थे। यहाँ पर IRC compiler work नहीं कर रहा है प्रोग्रामिंग सेक्शन के लिए, क्या ये यूजली हैपन होता है और ये मेरे सिस्टम का फॉल्ट है? देखिए, ये कभी-कभी होता भी है, कभी सर्वर एरर आ जाती है, पर अगर दूसरे सिस्टम्स में या कहीं और ये वर्क कर रहा है तो आप अपना सिस्टम या पीसी या डेस्कटॉप चेंज कर सकते हैं। ये मैंडेटरी है क्या इस एग्जाम को राइट करना? सबसे पहली बात, ये एक सिस्टम चेक है और अब मैं फेस कर रहा हूँ any problem and I am face any problem while writing TCS exam on twelfth September. No, if anyone have not attempted IRC. देखिए, IRC check उन्होंने लिख रखा है कि ये मैंडेटरी है आपको एग्जाम देने के लिए, तो आपके पास मेल आ रहे हैं तो प्लीज इसे मत मिस कीजिए। मेरा ये आप सभी को बहुत इंपॉर्टेंट सजेशन है कि अगर मेल आ रहे हैं तो मिस मत कीजिए, आप ये एग्जाम जरूर से दीजिए, ठीक है। Sir, it is compulsory to writing a, uh, IRC exam because at present I did not have LAPI. So you have to use your friend's LAPI Okay, so you have to give this IRC check. अब मैं आपको बता दूं यहाँ पे कि आज मेरा आईआरसी टेस्ट है तो मैं क्या एक लैपटॉप और फाइनल टेस्ट के लिए दूसरा लैपटॉप यूज़ कर सकता हूँ? देखिए मैं आपको बता दूं कि आप एक टेस्ट एक लैपटॉप से आईआरसी देंगे और दूसरे लैपटॉप से फाइनल एग्जाम देंगे, उसमें कुछ सिस्टम चेक में प्रॉब्लम आ गई तो वहां पर दिक्कत हो जाएगी। काफ़ी सारे कैंडिडेट से आप पिछले साल वाले जो 2021 बैच पास आउट से उनसे पूछ सकते हैं कि मेन एग्जाम में कभी-कभी प्रॉब्लम हो जाती है, कभी आपका कैमरा ओपन नहीं हो रहा है, कभी कोई प्रॉब्लम हो रही है, तो वहां पर एग्जाम मिस होने के चांसेस हो जाते हैं। ऐसी कोई दिक्कत नहीं हो, इसके लिए आईआरसी और डीआरसी चेक करवाया जाता है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको एक बहुत ही अच्छे प्लेटफॉर्म के बारे में बताना चाहता हूं, जहां पे आप अपने 15 डेज में ड्रीम जॉब ले सकते हैं और यहां पे टॉप एमएनसीज है जिसमें आप, जिनमें आपको प्लेसमेंट मिल सकता है। यहां पर डिग्री इतनी मैटर नहीं करती है जितनी आपकी स्किल्स करती है। 10 LPA, 15 LPA तक के पैकेज हैं। प्लेटफॉर्म का नाम है री लेवल, जो कि अनअकैडमी की तरफ से। यहाँ पर आपको एक पाथ मिलता है अपनी ड्रीम जॉब के लिए। एक ही दिन में आप सारे राउंड्स कंप्लीट कर सकते हैं और प्लेस्ड हो सकते हैं इंडिया की फाइनेस्ट कंपनी में और वर्क कर सकते हैं इंडिया की फाइनेस्ट कंपनी के साथ। मैं आपको बता दूं कि यहाँ पे तीन टेस्ट होते हैं, बिजनेस, फ्रंट एंड और बैक एंड डेवलपमेंट। आप अपने स्किल्स के अकॉर्डिंग और इंटरेस्ट के अकॉर्डिंग इनमें आप फ्री में रजिस्टर कर सकते हैं और इंडिया की फाइनेस्ट कंपनी में वर्क कर सकते हैं। अब जैसे आप सबसे पहले स्लॉट कैसे बुक करेंगे, सबसे पहले आपको रजिस्टर करना पड़ेगा अपने मोबाइल नंबर के थ्रू, फिर आपको अपनी टेस्ट डेट सिलेक्ट करनी है, जैसे मैंने ये सिलेक्ट करी है। उसके बाद आपको अपना सैंपल वीडियो रेज्यूमे बनाना पड़ेगा, उसमें आप कौन है, आप अपनी जर्नी के बारे में बता सकते हैं, आप अपने करियर में आगे क्या करना चाहते हैं। लिमिटेड स्लॉट्स अवेलेबल है, स्टार्ट करना है रिकॉर्डिंग और कंफर्म करना है अपनी टेस्ट डेट। रजिस्ट्रेशन लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहां से रजिस्टर कर लीजिएगा। TCS NQT में आपको कोई दिक्कत आती है, जैसे आपको आईआरसी मेल नहीं आया, डीआरसी मेल नहीं आया, तो एक बहुत ही अच्छा आपको सॉल्यूशन बता रहा हूं। TCS NQT की वेबसाइट पे जाएंगे, नीचे स्क्रॉल करेंगे, click to raise a ticket आएगा। ये सबसे फास्टर रिजोल्यूशन का तरीका है और आप उन्हें फोन भी कर सकते हैं। Candidate name, candidate email, candidate mobile number, NQT registration number, problem किस टाइप की है आपकी, क्या कैटेगरी है, प्रॉब्लम का टाइप क्या है, प्रॉब्लम स्टेटमेंट अपलोड कर सकते हैं, स्क्रीनशॉट अगर आपको आईआरसी डीआरसी का मेल नहीं आया है और अगर आपको कोई भी क्वेरी है तो आप इस कैंडिडेट क्वेरी फॉर्म पे जाके सबमिट कर सकते हैं, आपको बहुत ही जल्दी यहाँ से रिप्लाई आएगा। अब हम डीआरसी की बात कर लेते हैं कि I did not attempted the mock test, how it will affect my TCS exam. It will not affect your TCS exam, but it's for your check for your system compatibility. Okay sir, I missed my DRC test, it will affect my actual exam? No, I did not attend the TDC and DRC mock test, how it will affect my actual exam?
अफेक्ट नहीं करेगा, पर टीसीएस टीम आपसे आईआरसी और डीआरसी चेक यो ही करवा रहे हैं, वो इसलिए करवा रहे हैं क्योंकि आपको मेन एग्जाम में कोई भी प्रॉब्लम नहीं हो। और मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप टीसीएस आईआरसी और डीआरसी चेक को ज़रूर से दीजिएगा। और ये फाइनल वीडियो थी, आई होप इस वीडियो में मैंने आप सबकी बहुत सारी क्वेरीज रिजॉल्व करी है और बहुत सारी क्वेरीज पे हमने मेन इंपॉर्टेंट पॉइंट्स पे बात कर ली है। अगर आपको फिर भी कोई डाउट है तो आप comment section में पूछ सकते हैं। आई होप ये वीडियो आप सभी को अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो वीडियो को जरूर से लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। Thanks for watching the video.